ganga यानी इंडिया फर्स्ट क्लोन गाय एक अभूतपूर्व वैज्ञानिक उपलब्धि जो भारत के कृषि और पशुधन क्षेत्र के लिए अपार संभावनाएं रखती है। आइए इस उल्लेखनीय गोजातीय क्लोन और इसके संभावित प्रभाव के पीछे की अविश्वसनीय कहानी में गोता लगाएं। इस क्लोन गाय का नाम गंगा रखा गया है, जो हमारे देश में बहने वाली पवित्र नदी को श्रद्धांजलि है। गंगा वैज्ञानिक प्रगति और हमारी सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण का प्रतीक है। भारत ने अपनी पहली गाय गंगा नाम की मादा बछड़े का सफलतापूर्वक क्लोन किया है। उसका जन्म 16 मार्च 1923 को करनाल, हरियाणा में राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान यानी NDRI में हुआ। गंगा को सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर यानी SCNT का उपयोग कर क्लोन किया गया, एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें सोमैटिक सेल यानी शरीर से एक कोशिका के नाभिक को एक अंडे की कोशिका में स्थानांतरित करना शामिल है, जिसका नाभिक हटा दिया गया है। अंडे की कोशिका को विभाजित करने और एक भ्रूण में विकसित होने के लिए प्रेरित किया जाता है, जिसे सेरोगेट मदर में प्रत्यारोपित किया जाता है। गंगा एक स्वस्थ और संपन्न बछड़ा है। वो भारत की पहली क्लोन गाय है और उसका जन्म पशु क्लोनिंग के क्षेत्र में एक प्रमुख मील का पत्थर है। वो गिर गाय है, मवेशियों की एक नस्ल जो भारत की मूल निवासी है। उसका वजन करीब 72 किलो है। गंगा की क्लोनिंग भारत के लिए एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है। इससे पता चलता है कि देश के पास पशुधन का सफलतापूर्वक क्लोन करने की विशेषता और संसाधन है। ये भारतीय डेयरी उद्योग पर एक बड़ा प्रभाव डाल सकता है, क्योंकि इससे गायों की नई नस्लों का विकास हो सकता है जो अधिक उत्पादक और रोग प्रतिरोधी हैं। पशु क्लोनिंग के क्षेत्र में भी गंगा की क्लोनिंग एक बड़ी सफलता है। ये पहली बार है कि भारत में किसी गाय का प्रतिरूपण किया गया हो और पहली बार है कि गिर गाय का विश्व में कहीं भी प्रतिरूपण किया गया हो। ये उपलब्धि अन्य पशुओं की क्लोनिंग का मार्ग प्रशस्त कर सकती है। गंगा की क्लोनिंग एक महत्वपूर्ण घटना है जिसका भारत और दुनिया पर बड़ा प्रभाव पड़ने की संभावना है।